वेलकम टू कॉंपिटीशन इस्टार हेलो डियर्स हॉस्टल वॉड़ान एक्जाम प्रिप्रेशन 2022 के इस सेशन में हम लोग देखेंगे कम्प्यूटर सॉप्टेयर से सम्बंधित महतोपूर्ण प्रस्नोत्तर जो की हॉस्टल वॉड़ान एक्जाम के दृष्टी से बहुत ह ज़्यादा इंपॉटेंट है इसलिए आप लोग वीडियो को सुरू से अन तक बीना स्कीप की हुए देखेगा और जो भी इसके इस्ट्रफ फैक्ट है या फिर एनालाइस है इसको अच्छे से समझेगा तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं स्टार्ट कहने इस पहल जा सकता है तो काईड का उपयोग एक्यूरेसी के लिए भी किया जाता है रिपेड़ीटेबिलिटी स्पीड एनद फ्लक्सिबलिटी या प्रोडक्सन ये तीनों के लिए अभिवेक तक किया जा सकता है तो इस प्रकार इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नमबर डी ठीक है CAD का full form आप लोग को पता होगा computer computer added design ठीक है computer added design इसका full form है इसको याद रखेगा नेश्ट देखते हैं question number 2 computer को instruction set देने वाले term तक्निकी में क्या कहा जाता है तो देखे computer को instruction set देने वाले term तक्निकी में क्या कहा जाता है तो उसको बोला जाता है program ठीक है तो इसका right answer हो जाएगा option number 1 program इसका right answer है अब software किसको बोला जाता है तो program के collection को software बोला जाता है मतलब program के समुहों को ही software बोला जाता है अनुप्रयोग क्या होता है तो ये किसी भी specific काम को करने के लिए इसका use किया जाता है अनुप्रयोग का और कमांड क्या होता है तो कोई भी computer program है उसमें कोई भी vicious कार्य जो होता है उसको निर्देश देने के लिए कमांड का use किया जाता है ठीक है कमांड का use किया जाता है कोई भी program को विसेश कार्य के लिए निर्देश देने के लिए किसका use किया जाता है कमांड का यूज किया जाता है ठीक शॉप्ट यह रख्या है तो कलेक्शन आप कंप्यूटर प्रोग्राम ठीक है और प्रोग्राम यह है इंस्ट्रक्शन से देने वाले तर्म तक्निक को प्रोग्राम कहा जाता है नेश्ट है कोश्चन नमबर थ्री एमेश डॉस किस सन में विक्सित हुआ तो इसका राइट अंसर आ जाएगा आपसंसी में विक्सित हुआ है देखे यह जो विक्सित हुआ हो वाला कोश्चन पूछा ही जाता है इसलिए यह इंपोटेंट है याद रखेगा इसमें जैसे कि गूगल हो गया गूगल कब विक्सित हुआ है तो यह हुआ है उनिस सवन ठानबे में विक्सित ठीक है विकीपीडिया हो गया विकीपीडिया कब हुआ है तो यह हुआ है 2001 में यूटीव हो गया यूटीव कब विक्सित हुआ है तो 2005 में विक्सित हुआ है वाटसेप हो गया वाटसेप कब हुआ है तो यह 2008 में विक्सित हुआ है इसी प प्रोवाइट करा दिया जाएगा ठीक है नेश्ट देखते हैं कोश्चन नमबर फोर कंप्यूटर सिस्टम को नियंतरित करने वाले प्रोग्राम का नाम क्या है तो देखें कंप्यूटर सिस्टम को नियंतरित करने वाले प्रोग्राम को क्या कहा जाता है तो उसको कहा जाता ह सॉप्ट एयर ठीख है याद रखने उसको बोला जाता है सॉपट एयर को किसकी संग्या दिया जाता है तो सॉप्ट एयर को कम्प्यूटर की आतमा का संग्या किसको दिया सब्ढ़ा जाता है। तो सॉप्ट और को दिया जाता हैं देंकुष्टन नव greatness सब्दक सर प्रतम प्रयोग किस ने किया तो इसका सर प्रतम किया है जॉण क्षेश्ड हें जनडमी कि की कि एक दीупरिकर चाहएं जैसे की हो फ्रतर होता है तो आप लोग के लिए कमेंट करके बताने का एक काम है कि जो Microsoft Office होता है यह कौन से Software के अंतरगत आता है Microsoft Office यह कौन से Software के अंतरगत आता है तीनों में से कमेंट करके आप लोग को बताना है ठीक नेश्ट देखते हैं Question No.6 यह एक Computer Animation Software है तो देखे Computer Animation Software बोला है तो जो Flash होता है यह भी Computer Animation Software है Maya भी है 3ds Max भी है तो इस प्रकार इसका Right Answer क्या हो जाएगा उपरोगत सभी इसके अतरीकत और भी जैसे कि Blender हो गया ठीक है Blender यह भी क्या है एक Computer Animation Software है ठीक Cinema 4D यह Important है Blender और Cinema 4D इसको भी याद रखेगा आप लोग ठीक और दोठो और Important है जैसे कि Unity हो गया और Fortune यह चारों को आप लोग Additional तोर पर याद रखेगा यह चारों भी इसके अतरीकत इंपर्टेंट है क्योंकि यह चारों को भी Question में आप लोग को Add करके दे सकते हैं तो आप लोग को नाम पता होना चाहिए ठीक है Question No.7 नया प्रेजेंटेशन किसे बना सकते हैं तो नया प्रेजेंटेशन हम लोग किसे बना सकते हैं तो डिजाइन टेंप्लेट से बना सकते हैं Option No.7 इसका Right Answer है ठीक है और Blank Presentation क्यों होता है तो Blank Presentation जैसे कि क्या में यूज़ करते हैं PowerPoint में आप लोग Blank Presentation Blank Farm को लेके यूज़ करते हैं यह होता है Blank Presentation ठीक है और Exacting Presentation यह क्या होता है तो यह मतलब इसको कहीं पर सेव करके हम लोग रखे रहते हैं ठीक है उसका हम लोग यूज़ करते हैं फॉर्मेट के रूप में और Design Template के उसमें Design हुआ मिलता है ऐसा नहीं होता क्योंकि इसमें Tools और Design नहीं होता ठीक है Design Template में Tools और Design नहीं होता याद रखेगा नाम से यह मत समझना की होता है ठीक नेश्ट देखते हैं Question No.8 मतलब Tools और इवम Design कहने का मतलब है कि इसमें पहले से कुछ Edit नहीं रहता जैसे कि यह हमारा क्या है Slide आ जाया इसमें कुछ लिखने का बस रहेगा वो पूरा Tools नहीं रहेगा ठीक है नेश्ट देखते है Question No.8 नीमन में से कौन सा PowerPoint software का View द्रिश्य नहीं है तो इसका Right आंसर क्या हो जाएगा B Outline View क्योंकि PowerPoint का कौन-कौन सा View होता है एक तो होता है Presentation View Slides View Slides Show View ठीक है और कौन सा होता है Normal View Normal View ये भी इसका एक प्रकार का View है ठीक नेश्ट देखते है Question No.9 डेश-डेश Multimedia Application Software नहीं है तो यहां बुला गया Multimedia Application Software नहीं है तो कौन सा नहीं है तो वो है Page Maker Page Maker नहीं है ठीक नेश्ट है Website निर्माड है तो Free Open Source Software है तो इसका Right Answer क्या हो जाएगा इसका Right Answer हो जाएगा PHP PHP का Full Form क्या होता है तो PHP का Full Form होता है Personal Home Page ठीक है Personal Home Page PHP का Full Form होता है और इसको कई जगा क्या बोला जाता है कई जगा इसको Processor बोला जाता है ठीक इसको भी याद रखिएगा और इसका जो Code मिलता है PHP एक प्रकार का ये Software में आ जाता है Software है ठीक है Open Source है ये जो Code रहता है Open Source है मतलब मुप्त में मिलता है ठीक और ये जो एक प्रकार का भासा में भी आता है तो इसको कोन बनाया है Ramsom लेडॉर्फ लेडॉर्फ ठीक है ये बनाया है 1994 में ठीक ये इसका History है नेश्ट देखते है Question No.11 बहुत से Software Title की अंतरगत आने वाले इमेज को क्या कहा जाता है तो इस इमेज को कहा जाता है Clip Art ठीक है क्योंकि देखे Software Title की अंतरगत आने वाले इमेज को अभी जैसे कि देखे Online Trending में क्या चीज़ Famous है Web Story चल रहा है ना Web Story या फिर जैसे Instagram में आप लोगी Story देखे होंगे तो यह क्या आता है यह एक Clip Art की रूप में आता है तो इस प्रकार इसका Right Answer क्या हो जाएगा Option No.1 इसका Right Answer है ठीक निश्ट है Quick Time Formate ठीक है Q Time Formate QTF किसके द्वारा विक्सित किया गया है तो यह किसके द्वारा विक्सित किया गया है दिया हुआ है Option Microsoft Intel Apple Google तो यह किया गया है Apple के द्वारा Option No.1 इसका Right Answer है ठीक है यह जो होता है QTF Quick Time Formate यह एक प्रकार का Multimedia Framework है ठीक है Multimedia Framework है ठीक यह एक प्रकार का Multimedia Framework और यह इसमें दो प्रकार का Fundamental Spaces होता है Expect होता है कौन-कौन सा होता है तो एक होता है Quick Time Player QTP Quick Time Player होता है और दूसरा होता है QT DT QT DT मतलब क्या होता है Quick Time Developer Tool जिसको हम लोग क्या बोलते है Quick Time Kit के नाम से जाना जाता है QT के Quick Time Quick Time Kit ठीक है याद रखेगा लेकिन जो QT के है Quick Time Kit है इसको बन कर दिया गया था 2013 में बन कर दिया गया है इसको इतना याद रखेगा Next है Question No.13 नीमन में से कौन सा Hacking Tool या साधन नहीं है तो ओबनाम ये Ubuntu का है ठीक है तो ये क्या आ जाएगा ये आ जाएगा Open Source Backup Software है ये ठीक है ये एक प्रकार का open source backup software है बाकी ये जो है ये एक प्रकार का hacking tool का साधन है ठीक है तो इस प्रकार इसका right answer option number 10 का right answer है Question number 14 internet में idea या video signal भेजने के पहले क्या करना आवस्यक है तो देखे internet पे idea और video signal भेजने के पहले हमको digitize करना पड़ेगा उसका क्या करना पड़ेगा इसका मतलब होता है उसको digital ses Cl pleasure में करना पड़ेगा जैसे कि हमारा कोई है जैसे कि मैं आप लोग को पढ़ा रहूं है ना तो मैं जो वाइस बोल रहूं यह क्या हो रहे 아니oo हो रहा है recorder के माध्यम से और जो वीडियो इसfloon record चल रहा है यह भीससे वीडियो क्या हो रहा है digitize हो उसके बाद आप तक सेंड किया जाएगा तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा डिजिटाइज तो अपसर नमबर सी इसका राइट आंसर है ठीक नेश्ट देखते हैं कोश्चन नमबर फिप्टीन कम्प्यूटर सिस्टम की बुटिंग के लिए आवस्यक है तो देखें बुटिंग कब आवस्यक है तो बुटिंग तब हुआ जाएगा जब कम्प्यूटर क्या होगा चालू होगा है ना और कम्प्यूटर चालू किसके माध्याम से होगा यदि उसमें क्या रहेगा ऑपरेट system software होना चाहिए और assembler क्या है तो देखे assembler एक क्या होता है मसीनी भासा में जो लिखा हुआ प्रोग्राम होता है उसको समझता है यह क्या करता है मसीनी भासा के प्रोग्राम को समझता है ठीक है लेकिन जो यूजर होता है वो assembler को नहीं समझेगा मसीनी भासा को नहीं समझेगा तो इसको समझने के लिए एक भासा बनाये गया है जिसको बोला जाता है असेंबली भासा इसको समझने के लिए ठीक है इसको याद रखेगा compiler क्या होता है तो compiler कोड को translate करते हैं प्रोग्राम कोड को क्या करते हैं उसको बूला जाता है जैसे की कई कर देखेंगे लाष्टप्र में करकेologist starts home include Kuno यो टॉटेच ठीव है यह क्या होता है header file होता है नच कि और उसके बादtaht इंक्लूड इंप्रole of studio.org सुध्य होता है इस प्रकार उसके बादत को पर यह जो मेरं आधा के होते हैं इसोता है में वो क्या करने का translate करने का काम ठीक है high level language software क्या होता है तो यह high level language software यही software होता है क्या वाला high level language का जैसे कि इसमें कौन-कौन सभास आ जाएगा assembly भी एक प्रकार का high level language है ठीक है जितना भी programming language रहता है वो सभी high level language में आ जाता है जैसे कि Java script हो गया python हो गया हलाकि जो python होता है यह क्या करता है एक तरीके से compressed form है समझे कोई भी आप लोग code लिखेंगे python भासा में वो code छोटा रहेगा ठीक है code क्या होता है छोटे code से हम लोग बड़ा काम कर सकते हैं लेकिन सी प्लस प्लस में लिखोगे तो आप लोग को लंबा code लिखना पड़ता है ठीक है तो इस फ्रकार यह जो 15 question है यह आप लोग के soft air से related important question है इसको आप लोग अच्छे से याद रखेगा इसकी अतिरीक्त और भी सभी पार्ट प्रोवाइट कराया जाएगा ठीक है पेपर अभी इसका जो इक्जाम है होस्टल वाडन का यह थोड़ा डीले हो रहा है तो कि देखिए अभी चुनाओ टाइम आने वाला है यदि सरकार अभी पहले ही निकाल देगा तो कोई मतलब नहीं रखेगा तो उसको फायदा लेना है ना सरकार को तो इसलिए थोड़ा वो क्या कर रहा है डीले कर रहा है ताकि इससे भी हम लोग को फायदा हो सके वोट मिल सके टाइप के ठीक है तो आप लोग पहले से क्या रहना प्रिपेयर रहना जितना ज्यादा हो सके आप लोग तयारी करके रखेगा औ पहले लाइक से यार और सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा साथ में बेल आइकन को आल पर रखेगा ताकि जो भी वीडियो अपलोड हो इसको नौटिफिकेशन जल्द से जल्द प्राप्त हो सके सो आल दी बेश्ट